दोस्तो हमारा प्यारा देश भारत अपने विक्सित भारत के लक्ष को प्राप्त करने की तरफ निरंतर आगे की तरफ बढ़ रहा है और इसी दिशा में भारत ने एक और कदम आगे बढ़ाया है दोस्तो आपको बता दें कि भारत की सबसे बेस्तम हवाई अड़ों में से एक दिल्ली का इंद्रा गाधी इंटरनेशनल हवाई अड़ा इस समय सुर्खियों में है क्योंकि यहाँ पर चालू होने जा रहा है भारत का पहला एयर ट्रेन की सुविदा दोस्तो आने वाले कुछ सालों में दिल्ली एरपोर्ट पर एयर ट्रेन की सुविदा चालू कर दी जाएगी लेकिन दोस्तो किया आपको मालूम है कि दुनिया भर के किन किन देसों में एयर ट्रेन चलती है और यह हवा में किस तरह काम करती है और यह प्रोजेक्ट भारत में कब तक पूरा हो जाएगा और इसमें भारत सरकार की कितनी पैसा खर्च होने वाला है पूरी जानकारी बिस्तार से जानेंगे तो वीडियो में अंतक बने रहेगा नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करता हूँ आप सब ठेक होंगे दोस्तों आपको बता दे कि राजधानी दिल्ली का इंद्रा गाधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट देश ही नहीं बलकी दुनिया भर के सबसे ब्यस्तम और बड़े एयरपोर्टों में से एक माना जाता है दिल्ली एयरपोर्ट से हर दिन हजारो यात्री उडान भड़ते हैं उनमें बड़ी संख्या में वे इंटरनेशनल पैसेंजर भी होते हैं जिनकी connecting flight होती है या फिर वे एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर पहुंच कर फिर टर्मिनल 2 या 3 पर जाने के लिए सडक मार का इस्तेमाल करते हैं लेकिन आने वाले समय में एयर ट्रेन के माध्यम से ये यात्री एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक बहुत आसानी से जा सकते हैं दोस्तो एर ट्रेन की सुरुवात होने के बाद से ही हवाई यात्री बिना जाम में फचे कुछ ही मिन्टों में टर्मिनल 2 और टर्मिनल 3 तक पहुं सकते हैं। इस एर ट्रेन की रूट की कुल लंबाई 7.7 किलोमीटर होगी। और यह महाचारी स्टाफ टर्मिनल 1, टर्मिनल 2 और टर्मिनल 3, एरो सीटी और कार्गो सीटी पर रुकेगी। मीडिया जानकारी के मुताबिक इस प्रोजेक्ट को साल 2027 के अन तक पूरा करने का अलच निर्धारित किया गया है। इस प्रोजेक्ट के लिए डायर ने टेंडर भी जारी कर दिया है। और संभावना है कि आ दोस्तों दिल्ली एरपोर्ट से हर साल 7 करोड से अधिक यात्रियों का आवागमन होता है। जिस तरह एर पैसेंजर की संक्या साल दर साल बढ़ती जा रही है। अनुमान है कि अगले 6 से 8 वरसों में यहां से करीब 13 करोड यात्रियों का आवागमन होगा। इन यात्रियों करीब 25% ट्रांजीट पैसेंजर होते हैं जिने टर्मिनलों के बीच आना जाना होता है। फिलहार फीडर बस के जरिये एसे पैसेंजर को एक टर्मिनल से दूसरे में टर्मिनल तक ले जाता है। एक फ्लाइट के पैसेंजर के लिए 3-4 बस भी कई बार कम पढ़ जाते पर एयर ट्रेन सर्विस पैसेंजर के साथ साथ आपरेटर एजेंसी के लिए भी फायदे मंद होगी। इस सर्विस के सुरू होने के बाद खास कर कनेक्टिंग फ्लाइट वाले पैसेंजर को काफी राहत मिलेगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली एरपोर्ट का एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक आप अंदर ही अंदर कुछ हमिन्टो में पहुँच जाएंगे। जैसे कि आप मालने कि आप domestic flight से airport के terminal एक पर पहुंचते हैं और फिर वहाँ से international flight के लिए आपको international flight पकड़ने के लिए terminal तील जाना है तो इसके लिए airport से बाहर निकलने या अन्य वाहर से जाने की ज़रुत नहीं पड़ेगी और आप air train की सुविदा से कुछ हमिन्टों में आ और बहुत से देश हैं जिनमें air train चलती है दोस्तों air train का पूरा प्लान आप इस तरह देख सकते हैं 2000 करण रूपे का खर्च आने का अनुमान तीन साल से बनकर तयार हो सकता है एयरपोर्ट के टर्मिनल दो एक दो और तीन को आपस में इस air train के माध्यम से जोड़ा जाएग तीनों टर्मिनल के अलावा इसे एरो सीटी और कार्गो सीटी से भी जोड़ा जाएगा इस air train को डिटी सी की फीडर बसों के बिकल्प के तौर पर पेस किया जाएगा दोस्तो कैसी लगी जानकारी कमिंट वाक्स में जरूर बताए और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइट और चनल को सस्क्राइब ही कर लिजे धन्यवाज जय हिंद